आज हम जानेंगे कि पेन को किस तरीके से पकड़ना चाहिए लिखने के लिए। एक अच्छी Handwriting बनाने के लिए पेन को सही तरीके से ज़रूर पकड़ना चाहिए। तो दोस्तों, पहले मैं पेन से जब लिखती थी तो हमेशा आप देख सकते हैं मैं इस तरीके से पेन को पकड़ करके लिखती थी। पहले पेन से या पेंसिल से जब भी मुझे कुछ लिखना होता है तो मैं सारी उंगलियों से पेन को इस तरीके से पकड़ती थी। बाद में मैंने कुछ वीडियो देखी, फिर मुझे पता चला कि पेन को हमें कैसे पकड़ना चाहिए। पेन को पकड़ने के लिए तीन फिंगर की सहायता लेनी चाहिए, थंब से, मिडल फिंगर और इंडेक्स फिंगर। इन तीनों फिंगर से हमें पेन को पकड़ना चाहिए Handwriting को बनाते वक्त। तो आपको थंब से और इंडेक्स फिंगर से पेन को होल्ड करना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से पकड़ना है। और जो मिडल फिंगर है दोस्तों, वो पेन के नीचे होना चाहिए बैलेंस बनाने के लिए। पेन को बहुत आगे से नहीं पकड़ना चाहिए, आगे से थोड़ा स्पेस छोड़ करके पेन को पकड़ना चाहिए और इससे आप अपनी Handwriting को आसानी से इंप्रूव कर सकते हैं। मैं इसी तरीके से रोज प्रैक्टिस करती हूँ Handwriting इंप्रूव करने के लिए। आप भी अपनी Handwriting को इंप्रूव कर।